पहली सर्विस के बाद गियर में मेरे वाइब्रेशन रह गई थी। ऑन करने के बाद गियर में वाइब्रेट रहता था, वो हिलता रहता था। तो सीएनजी पे जो टॉप स्पीड गई थी इसकी वो 145 गई थी।
हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज मैं लेकर के आया हूं आपके लिए एक और गाड़ी का ओनरशिप रिव्यू। हमारे पास है आज Tata Tiago XE model CNG के अंदर। ये गाड़ी है हमारे श्रेय भाई की। कैसे हैं श्रेय भाई?
बहुत बहुत बढ़िया भाई, thank you.
Welcome to the channel. Sorry Shrey भाई, आपके ओनरशिप एक्सपीरियंस के बारे में आज हम जानना चाहेंगे। आपने ये गाड़ी कितने दिन पहले ली थी?
ये गाड़ी मेरे को हो गया है डेढ़ साल लिए हुए।
तो कितनी चला दी आपने ये गाड़ी?
अप्रॉक्स अभी ये चली है तेरह हज़ार।
तेरह हज़ार चली है।
हाँ जी।
और कितने की पड़ी थी आपको ये गाड़ी?
ये मेरे को ऑन रोड टोटल पड़ी थी साढ़े सात लाख की।
साढ़े सात लाख में आपको एक्सी मॉडल सीएनजी में मिला।
हाँ जी सर।
और इसमें एक्सेसरीज आप लगा के बता रहे हैं या विदाउट एक्सेसरीज बता रहे हैं?
एसेसरीज विदाउट बता रहा हूँ, बाकी जो काम करवाया था फिर मैंने बाहर से करवाया था।
तो बिना सीएनजी वाला मॉडल मेरे हिसाब से साढ़े छः लाख का अराउंड होगा, क्योंकि टाटा में पूरा पूरा एक लाख रुपए सीएनजी का ये ऊपर से लेते हैं।
हाँ जी सर।
किसी भी मॉडल में आप अगर सीएनजी एडिशनल ले रहे हैं तो। यही चीज़ मारुति में अराउंड नाइन्टी थाउजेंड की पड़ती है, नब्बे हज़ार की पड़ती है। तो श्रेय भाई, आपने सर्विस कितनी करा ली गाड़ी की?
मैंने दो सर्विस करा चुका हूँ अभी, और जो तीसरी सर्विस है इसकी वो होगी सत्रह हज़ार किलोमीटर पर।
तो जो आपने पहली सर्विस कराई वो कितने किलोमीटर पे कराई?
वो कराई थी हमने दो हज़ार रुपये।
दो हज़ार पे। और दूसरी सर्विस
दूसरी कराई थी सात हज़ार रुपये।
सात हज़ार पे।
हाँ जी।
नॉर्मली दस हज़ार पे करते हैं शायद।
नॉर्मली जब मैं दूसरी सर्विस के लिए मैं जल्दी खुद भी गया था, क्योंकि जब मैंने पहली सर्विस कराई थी तो I think इसके गियर शिफ्टिंग में वाइब्रेशन रह गई थी, जिसके कारण मेरे को दोबारा जल्दी जाना पड़ा।
हम्म हम्म हम्म।
तो वो मैंने दिखाया, उन्होंने समझा चीज़ों को और मेरी गाड़ी हाल फिलहाल में दो घंटे में रेडी करके दे दी थी। सर्विस बहुत बढ़िया है, तुरंत तैयार करके गाड़ी हाथों हाथ, नो कॉस्ट, कोई कॉस्ट नहीं ली थी उन्होंने, तुरंत एकदम गाड़ी देखी और करके दी।
ये पहली सर्विस का बता रहे हैं, दूसरी सर्विस की।
ये दूसरी सर्विस थी मेरी। दूसरी में जब मेरे को दिक्कत आई थी तब मैं दूसरी में कराने गया था, तो उन्होंने तुरंत सब चीज़ एकदम रेडी करके दी।
ओके, तो आप पहली सर्विस में एक प्रॉब्लम बता रहे थे गाड़ी में रह गई थी, वो क्या रह गई थी एग्जैक्टली?
पहली सर्विस के बाद गियर में मेरे वाइब्रेशन रह गई थी। ऑन करने के बाद गियर में वाइब्रेट रहता था, वो हिलता रहता था।
अच्छा, मतलब गाड़ी अगर आइडल खड़ी हुई है, स्टार्ट है, तो गियर वाइब्रेट कर रहा है।
हाँ जी, गियर वाइब्रेट करता था।
इस तरीके से कितने दिन चलाई आपने गाड़ी?
ये मैंने हफ्ता भर चलाई थी, उसके बाद तुरंत दिखा दी थी।
टाटा के वर्कशॉप वालों ने ये क्या बताया, प्रॉब्लम को कुछ बताया कि ये प्रॉब्लम है गाड़ी में?
जो इनके आई थिंक गुटके बोलते हैं, जो गियर्स के गुटके होते हैं, वो ढीले हो गए थे, जिस वजह से वो उनका फॉल्ट था।
अच्छा।
आई थिंक वो कर नहीं पाए थे या करना नहीं चाहा, उसके कारण उन्होंने फिर मेरे को सब चीज़ फ्री ऑफ कॉस्ट करके दी और मेरी गाड़ी तुरंत रेडी करके दी।
हम्म तो मतलब कोई पार्ट्स खराब थे, उन्होंने फ्री ऑफ कॉस्ट चेंज कर दिए।
हाँ जी सर।
ठीक है, गियर बॉक्स तो चेंज नहीं हुआ?
नहीं सर,
श्रेय भाई, ये जो गियर वाली आपने प्रॉब्लम बताई है, इसके अलावा और कोई गाड़ी में प्रॉब्लम फेस हुई?
और आज तक मेरे को कोई प्रॉब्लम फेस नहीं हुई है कभी भी।
हम्म
सब आराम से चल रही है, बढ़िया चल रही है, कोई दिक्कत नहीं आई मेरे को।
कोई दिक्कत नहीं आई।
नहीं, कोई दिक्कत नहीं।
तो तेरह हज़ार किलोमीटर का अब तक का एक्सपीरियंस कैसा रहा?
अब तक का मेरा बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा गाड़ी में।
हर चीज़ बहुत ही बेस्ट थी और मैं चाहूँगा जल्दी से जल्दी लोग ख़रीदें क्योंकि बहुत अच्छी मजबूत गाड़ी है।
अच्छा, आपको माइलेज क्या मिल रहा है?
माइलेज अप्रॉक्स सीएनजी में अगर हम बात करें लॉन्ग रूट पे, तो अगर हम लोग सीएनजी में लॉन्ग रूट पे जाते हैं तो बाईस तेईस बाईस तेईस सीएनजी में दे देती है।
लॉन्ग रूट पे बाईस तेईस।
हाँ जी, in case we are switching the CNG to petrol then हमारी गाड़ी हमको बीस का एवरेज दे देती है पेट्रोल पे।
हम्म hmm बीस का एवरेज मिल रहा है।
हाँ जी,
बीस का एवरेज तो काफ़ी अच्छा है यार हाईवे पे।
हाँ।
ठीक है, सिटी के अंदर कैसा माइलेज मिल रहा है?
सिटी के अंदर पेट्रोल पे अप्रॉक्स नाइनटीन एटीन और सीएनजी पे ट्वेंटी ट्वेंटी वन।
जो लोग सीएनजी गाड़ी खरीदते हैं तो आमतौर पर वो पेट्रोल पे बिल्कुल नहीं चलाते हैं गाड़ी को, तो आपके साथ भी क्या ऐसा है?
तो मैंने उनसे खुद पता करा था कि सीएनजी पे चलानी ज़्यादा अच्छी रहेगी या पेट्रोल पे, तो उन्होंने खुद भी बोला था कि सर कुछ पार्ट्स ऐसे होते हैं जिसमें पेट्रोल घूमना चाहिए और पेट्रोल पे भी चलानी चाहिए हमें गाड़ी को। तो मैं इसे मैनुअली कभी पेट्रोल पे चला लेता हूँ, कभी सीएनजी पे चला लेता हूँ, लेकिन मेरा एक्सपीरियंस बहुत बेस्ट है दोनों चीज़ में।
अच्छा, ये ज़्यादातर गाड़ी में सीक्वेंशियल किट आती है जिसमें गाड़ी स्टार्ट पेट्रोल पे होती है और फिर चलती है पाँच दो चार पाँच मिनट बाद सीएनजी पे अपने आप स्विच हो जाती है। तो टाटा वाले ये बोलते हैं कि इसमें इनकी जो गाड़ी है ये सीएनजी पे भी स्टार्ट हो सकती है, तो ये एक्स्ट्रा फीचर है या नॉर्मली सीएनजी पे स्टार्ट होती है?
नहीं, ये टाटा वालों ने ही एक्स्ट्रा फीचर दिया अपने पास से जो सीएनजी पे स्टार्ट होती है, और मेरे को सबसे बेस्ट लगी ये चीज़, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कुछ गाड़ियों में लोग फंस जाते हैं, सीएनजी होने के बाद भी उनकी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो पाती है और पेट्रोल ख़त्म हो जाता है। तो मेरे को इसमें ये चीज़ बहुत अच्छी लगी कि हम लोग पेट्रोल अगर ख़त्म भी हो रहा है तो हमारे पास एक बेनिफिट बच जाता है कि हाँ हम अपनी गाड़ी को सीएनजी पे स्टार्ट कर सकते हैं।
तो नॉर्मल मोड में आप कह रहे हैं कि पेट्रोल पे स्टार्ट होती है?
नहीं, नॉर्मल मोड में हमारी गाड़ी सीएनजी पे अगर हम करना चाहें तो सीएनजी पे ही स्टार्ट हो जाती है।
नहीं, जैसे डेली लाइफ में पेट्रोल पे स्टार्ट होती है फिर सीएनजी पे आती है, इमरजेंसी केस में आप सीएनजी पे स्टार्ट कर सकते हैं, ये कहना चाह रहे हैं?
नहीं, वो ऑटो स्विच रहती है, अगर हम उसको बंद करके स्टार्ट करते हैं सीएनजी को तब वो पेट्रोल पे स्टार्ट होती है।
अच्छा,
इन केस अगर हम नहीं बंद करते हैं तो वो ऑटोमेटिक सीएनजी पे स्टार्ट होती है।
सीएनजी पे ही चलेगी।
हाँ जी,
ओके यार, ये तो बहुत अच्छा फीचर है, क्योंकि वैगनार वगैरह में या मारुति की जितनी सीएनजी की गाड़ी है उनमें क्या होता है कि गाड़ी हमेशा पेट्रोल पे स्टार्ट होती है और फिर सीएनजी पे स्विच होती है। तो अगर आप पूरे महीने चल रहे हैं सीएनजी पे तो फिर भी आपको दो हफ्ते में पाँच सौ रुपये के करीब का पेट्रोल वो खर्च होता ही होता है हफ्ते दो हफ्ते में।
हाँ जी, हाँ जी, मेरे साथ हो चुका है। मैंने अभी रिसेंट कुछ महीने पहले इसमें पेट्रोल बिल्कुल ही कम कर दिया था, डलवाया भी नहीं था।
हम्म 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 हम्म।
तो उसके बाद मैंने इसके बेनिफिट का मौका उठाया कि देखते हैं चलेगी नहीं चलेगी, तो उसमें भी इसने, मैं अपनी तरफ से फाइव आउट ऑफ फाइव दूंगा। गाड़ी मेरी सीएनजी पे स्टार्ट हुई, आई गई, सब चीज़ करता हूँ मैं इसके साथ।
अरे भाई हाईवे पे चलाने का एक्सपीरियंस कैसा है गाड़ी
हाईवे पे मैंने अभी तक जब कहीं मैंने ट्रेवल किया था लॉन्ग तो मैंने अप्रॉक्स ये 145 चलाई थी।
को? ओके।
टॉप स्पीड चेक करने के लिए, जो हाल फ़िलहाल में सभी लोग चेक करते हैं अपनी गाड़ियों की।
ये सीएनजी पे या पेट्रोल पे?
मैंने सीएनजी पे ही टॉप स्पीड चेक करी थी इसकी।
ओके।
तो सीएनजी पे जो टॉप स्पीड गई थी इसकी वो 145 गई थी और इसमें कोई ऐसी बम्पिंग नहीं थी, कुछ ऐसा नहीं था कि गाड़ी वाइब्रेट कर रही है, हैंडल वाइब्रेट कर रहा है, भाग रही है, कुछ ऐसा नहीं था। कुछ गाड़ियों में ऐसा होता है कि आदमी हैंडल छोड़ देता है तो लेफ़्ट साइड या राइट साइड जाना शुरू कर देती है, लेकिन इसमें कुछ ऐसा नहीं था। एक तो चिपक के चलती है ना टाटा की गाड़ी, तो लगता है कि हाँ किसी पैंथर में बैठे हो।
और कॉन्फिडेंस आता है चलाने में।
हाँ जी, कॉन्फिडेंस बहुत आता है क्योंकि जितना खींचना चाहो खींच सकते हो गाड़ी में, कभी ऐसा नहीं होता कि बंद हो जाए, रुक जाए, कोई दिक्कत नहीं आती।
अच्छा सिटी में चलाने का एक्सपीरियंस कैसा है गाड़ी को?
सिटी में ठीक है, ब्रेक वगैरह, रेसिंग वगैरह, क्लच वगैरह इसका बहुत अच्छा है, बहुत फ्लेक्सिबल है हर चीज़, चलाने में भी अच्छा लगता है सब चीज़।
हम्म। हम्म।
हमने सी एन जी पेट्रोल दोनों पे चलाया है, बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं आई मुझे आज तक।
अच्छा श्रेय भाई एक चीज़ और बताइए कि जिस चीज़ में टाटा की गाड़ी सबसे ज़्यादा बदनाम है वो है वाइब्रेशन और एनवीएच कि अंदर नॉइज़ आती है इंजन की, तो इसके रिगार्डिंग आपका क्या एक्सपीरियंस है?
हाँ जी। हाँ जी।
क्या आपको वाइब्रेशन नॉइज़ कुछ महसूस होती है?
वाइब्रेशन मेरे को आज तक कभी महसूस नहीं हुई गाड़ी में, क्योंकि अधिकतर मैं सीएनजी पे ही चलाता हूँ।
हम्म हम्म।
इन केस कभी मैं जब पेट्रोल पे इसे भगाता हूँ तो जब टॉप स्पीड क्रॉस करता हूँ तब लगता है कि हाँ गाड़ी में आवाज़ ज़्यादा हो रही है, तब हम उसको कंट्रोल करते हैं, अपनी स्पीड को कम करते हैं। लेकिन सीएनजी में मेरे को कभी ऐसे आवाज़ का कुछ पता नहीं चला, बेस्ट है अभी तक के लिए, मेरे को कुछ दिक्कत नहीं हुई।
कोई प्रॉब्लम नहीं।
नहीं।
अच्छा इससे पहले आप कौन कौन सी गाड़ी रख चुके हैं?
मैं इससे पहले मैंने मारुति की सेलेरियो चलाई थी, मेरा सबसे बेकार एक्सपीरियंस मानो या जो भी मानो, मतलब ठीक नहीं था वो गाड़ी, बहुत मेरे लिए अनलक्की थी, बढ़िया नहीं थी, उसने मेरे एक्स्ट्रा बहुत खर्चे करवाए।
हम्म
इनफैक्ट अब मेरे घर में अधिकतर सारी गाड़ियाँ टाटा की हैं, मेरे पास हैरियर है, टिगोर है, नेक्सॉन भी है मेरे पास, और अभी मैं अपनी टियागो चला रहा हूँ।
तो आप प्राउड टाटा ओनर हैं।
हाँ जी, मैं प्राउड टाटा ओनर हूँ और मैं लोगों को सजेस्ट भी करता हूँ कि आप ज़्यादा से ज़्यादा टाटा को सपोर्ट करें, ख़रीदें, क्योंकि जो इनबिल्ट ये चीज़ ये कंपनी दे रही है वो अभी तक किसी ने नहीं दी।
हम्म। हाँ बिल्ड क्वालिटी मानना पड़ेगा, अब तक की ये सारी गाड़ियाँ प्रूव कर चुकी है।
हाँ जी।
बिल्ड क्वालिटी तो एक नंबर है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें।
हाँ जी, हाँ जी।
फीचर्स भी अच्छे हैं, लुक्स भी अच्छे हैं, इंटीरियर भी अच्छे हैं। हल्का सा जो इंजन वाली कुछ लोग कंप्लेंट करते हैं वो एक चीज़ लग सकती है। तो इसमें सिंगल सिलेंडर आता है, पीछे डबल सिलेंडर आता है सीएनजी का जो होता है।
सिंगल सिलेंडर आता है। हाँ जी।
मेरे ख्याल से अब जो अपडेटेड वर्जन है उसमें छोटे वाले दो सिलेंडर लगाए।
हाँ जी। मेरे को पीछे बूट स्पेस नहीं मिला, बस बूट स्पेस से मैं थोड़ा परेशान रहता हूँ, बाकी कोई दिक्कत नहीं है, बढ़िया चलती है।
हम्म, ये अच्छा आपने जब ये गाड़ी खरीदी थी और कौन कौन सी गाड़ी की टेस्ट ड्राइव्स ली थी?
बुकिंग करने जा रहा था तो मैंने उससे पहले स्विफ्ट चला के देखी, नेक्सॉन भी चला के देखी, लेकिन जो मेरा मन आया था गाड़ी पे वो इस पे आया था।
हम्म।
नेक्सॉन को मैं बुरी नहीं कहूँगा, नेक्सॉन भी बहुत बढ़िया गाड़ी है, लेकिन मेरे बजट से बाहर थी।
अच्छा श्रेय भाई, जो टाटा का सर्विस एक्सपीरियंस है उसमें कई बार मैंने शिकायतें सुनी है, यूट्यूब पे रिव्यूज़ में भी लोग बताते हैं कि वहाँ पे क्या है अचानक से बहुत ज़्यादा भीड़ जाने लगी है, टाटा की गाड़ी की सेल्स बढ़ी है, इंफ्रास्ट्रक्चर उतना तैयार नहीं है, सर्विस सेंटर कम है और उनमें मैनेजमेंट उतना अच्छा नहीं है मारुति हुंडई की तरह, एकदम से भीड़ लग जाएगी, लोग परेशान हैं, प्लस मैकेनिक्स कई बार कमी छोड़ देते हैं गाड़ी में, उसको बाद में अगर दोबारा से दिखाने लेके जाते हो तो कई बार वो एक्सेप्ट नहीं करते हैं कि ये कमी है गाड़ी में। ऐसी भी जो है रिव्यूज़ हमने देखे हैं, ऐसे भी लोगों के फीडबैक सुने हैं। आपका कैसा एक्सपीरियंस है सर्विस को लेके?
मेरा एक्सपीरियंस अभी तक का, मैंने दो ही सर्विस कराई है, मेरा एक्सपीरियंस बहुत बेस्ट रहा, मेरे को हर चीज़ टाइम पे मिली। हो जाता है कभी कभी रह जाती हैं गाड़ियाँ, हो जाती हैं, लोग सर्विस के लिए आते हैं, करवाते हैं, टाइम लग जाता है, लेकिन एक कमी ही छोड़ी थी, बाद में उन्होंने मेरे साथ तो एक्सेप्ट करी थी, उसे ठीक करके दिया और सर्विस बेस्ट है, अब दिक्कत नहीं होती है। और फ़िलहाल में तो अब फ़ोन आते हैं हमारे पास, गाड़ी वो लोग खुद पिकअप करके खुद सर्विस करवा के हमारे डोर स्टेप पे छोड़ के जाते हैं।
अच्छा श्रेय भाई, ये फॉग लैम्प्स आपने बाहर से लगवाए थे या लगे हुए आए थे?
ये फॉग लैम्प मैंने बाहर से लगवाए थे क्योंकि विंटर्स में प्रॉब्लम होती थी, बेस मॉडल में आते भी नहीं है, और मैं चाहता हूँ कि ये लोग देना शुरू करें, जब इतना फीचर्स दे रहे हैं गाड़ी में तो ये धीरे धीरे सब चीज़ को बिल्ड करें और अच्छी से अच्छे फीचर्स देने की कोशिश करें।
ओके। और कितने रुपए के पड़े आपको ये कॉस्ट?
ये फॉग लैम्प मेरे को अप्रॉक्स पंद्रह सौ रुपये के पड़े थे दोनों,
अच्छा दोस्तों, ये जो हमारा एक्सी वेरिएंट है इसमें ये बॉडी कलर नहीं आते हैं और भी हम ब्लैक कलर में आते हैं, ये भी ब्लैक कलर में आते हैं। व्हील कवर्स भी बाहर से डलवाए हुए हैं और इंडिकेटर हमारा फेंडर में आता है। फॉग लैम्प्स नहीं आते हैं गाड़ी में।
एक दो लगवा
यहाँ पर हमको आई सी एन जी की बैजिंग मिल जाती है, दो पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं हमको पीछे। तो दोस्तों गाड़ी के इंजन नॉइज आप सुन सकते हैं, हल्की सी मारुति से ज़्यादा है, बाकी मुझे बहुत ज़्यादा नहीं लग रही है। ऊपर डैम्पिंग सीट भी लगाई हुई है नॉइज और वाइब्रेशन को कम करने के लिए। हल्का सा इंजन थोड़ा हिलता है, वाइब्रेट करता है, थ्री सिलेंडर इंजन है। और ये इस चीज़ का इस्तेमाल करते हैं, ये देखिए ये इंजन यहाँ से हिल रहा है लेकिन बॉडी को नहीं हिला रहा है। ये चीज़ एक तरीके एक तरीके से शॉक एब्जॉर्बर है, वो यहाँ पर गाड़ी की वाइब्रेशंस को, इंजन की वाइब्रेशंस को एब्जॉर्ब करता है। ये हो गई अपनी एबीएस की यूनिट। श्रेय भाई, आपकी गाड़ी के कवर बहुत प्यारे लग रहे हैं यार, ये कवर बाहर से लगवाए हैं टाटा से लगवाए हैं?
ये गाड़ी के कवर मैंने बाहर से लगवाए थे और ये मेरे को पड़े थे साढ़े तीन हज़ार रुपये के।
कितने रुपए के पड़े? बहुत बढ़िया
उसके साथ उसने हमारे फ्लोरिंग करके दी थी।
यार, ये चीज़ बहुत बढ़िया है, क्या जुगाड़ लगा रखा है।
ये हुक लगा रखे हैं जिससे गाड़ी बोलती नहीं है बेल्ट लगाने के लिए बार बार।
हालांकि ये थोड़ा अनसेफ होता है भाई।
सेफ होता है, <laughs> अनसेफ तो रहता है ये थोड़ा सा, लेकिन अपना जब लोकल एरिया में हम लोग ट्रैवल करते हैं तो ज़रूरत नहीं पड़ती बेल्ट लगाने की। लेकिन मैं चाहूँगा कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा लगाएं जिससे सेफ्टी बनी रहे।
ठीक है ठीक है।
दोस्तों हमको यहाँ पे एक हुक दिया हुआ है, ये सब्जी वगैरह टांगने के लिए। चारों पावर विंडो गाड़ी में दी हुई है। स्टीयरिंग कंट्रोल्स हमको इस मॉडल में नहीं मिलते हैं। आपको स्टीयरिंग कंट्रोल्स लगवाने की जरूरत नहीं महसूस हुई?
नहीं, मेरे को कभी ज़रूरत महसूस नहीं हुई क्योंकि इतना ठीक चलता है यहाँ पे और बाकी चीज़ें मैं यहाँ से कंट्रोल कर लेता हूँ।
स्टीरियो आपका ये मुझे लगता है अपर मॉडल में आता है, इन्होंने ये एक्स्ट्रा में लगा के दिया, कुछ एक्स्ट्रा चार्ज किया होगा इसका।
नहीं, ये ऑलरेडी लगा हुआ था, इसमें अलग से कुछ नहीं लगाया उन्होंने, ऑलरेडी इनबिल्ट था ये चीज़ इसके अंदर।
एक चीज़ बहुत अच्छी लगती है टाटा की गाड़ी की, इसको दबाएंगे एकदम प्यार से निकल के आएगा। इस तरीके के इंटीरियर्स हैं गाड़ी के। फाइव स्पीड गियर बॉक्स है, मैनुअल एसी मिलता है हमको। ये अपना सीएनजी ऑन ऑफ का स्विच और ये अपने एसी के सारे कंट्रोल्स। यहाँ पर थोड़ा स्टोरेज एरिया दिया हुआ है, बीच में कप होल्डर्स दिए हुए हैं और पीछे और थोड़ा सा स्टोरेज एरिया दिया हुआ है। आर्म रेस्ट इस गाड़ी में हमको नहीं मिलते हैं। ये अपने पीछे की पावर विंडो, ट्विटर्स भी हैं इसमें।
हाँ जी।
बहुत अच्छा यार। अच्छा, म्यूजिक सिस्टम टाटा का ही लगा हुआ है ना?
हाँ जी, पूरा टाटा का इनबिल्ट है इसके अंदर।
सीट कवर्स बहुत प्यारे हैं यार आपकी गाड़ी के।
Thank you, thank you.
तो दोस्तों आगे वाली सीट मैंने अपने हिसाब से सेट की हुई है। आप देख सकते हैं कि लेग रूम इनफ है हमारे पास, थाई सपोर्ट भी अच्छा है, हेड रूम भी ठीक है गाड़ी के अंदर। हल्का सा मैं ऊंचा बैठा हुआ हूँ क्योंकि गाड़ी के जो सीट कवर्स है वो एक्स्ट्रा फोम वाले सीट कवर्स है, तो लग रहा है कि हाँ थोड़ा ऊंचा बैठा हुआ हूँ, फिर भी हेड रूम काफ़ी अच्छा मिल रहा है। आइए आपको दिखाते हैं पीछे स्पेस कितना है। ठीक है तो दोस्तों नए वाले मॉडल में हमको डबल सिलेंडर मिल रहे हैं जो कि इसके नीचे आ जाते हैं और यहाँ पर हमको बूट स्पेस मिल जाता है। लेकिन ये हमारा 2022 का मॉडल है, तो आप देख सकते हैं कि पूरा बूट स्पेस ऑलमोस्ट कवर्ड है सिलेंडर से। नीचे जगह है लेकिन वो एक तरीके से वेस्ट ही है, इसमें हम ज़्यादा कुछ रख नहीं पाएंगे। स्टेफनी दी हुई है और ऊपर उठा के थोड़ा सा सिलेंडर दिया हुआ है। और टाटा के अंदर जो पहले आती थी ये है हमारी पंचर किट। अनफॉर्चुनेटली अब इसको डिसकंटिन्यू कर दिया गया है। अपर मॉडल्स में यहाँ पर कैमरा आता है जो कि इसमें नहीं है। एसी ऑन है, सीएनजी पे गाड़ी है, चला के देखते हैं कैसी चल रही है। इनिशियल गियर्स में अच्छी चल रही है, खासकर पंच के कंपैरिजन में अगर देखें, क्योंकि कुछ ही दिन पहले मैंने पंच चलाई थी और अपनी गाड़ी जब लेने गया तभी मैंने पंच की टेस्ट राइड ली थी, तो पंच से तो काफ़ी बेटर चल रही है। पिकअप काफ़ी अच्छा है गाड़ी का, सीएनजी पे चल रही है अभी, एसी ऑन है। सीएनजी ऑफ कर देता हूँ, पेट्रोल में चेक कर लेते हैं। सेकेंड गियर में गाड़ी है।
लगभग सेम ही है, ऑलमोस्ट सेम है, डिफरेंस पता नहीं लग रहा है कोई भी। टाटा टिगोर का भी मेरा एक्सपीरियंस ऐसा ही था कि पेट्रोल सीएनजी में कोई भी डिफरेंस महसूस नहीं हो रहा था गाड़ी को चलाने में। अभी मैंने एसी भी बंद कर दिया है गाड़ी का और पेट्रोल पे चल रही है, तो मैक्सिमम अगर कोई परफॉर्मेंस निकल सकती है तो वो ये है। अब फिर से एसी ऑन कर देते हैं और सीएनजी ऑन कर देते हैं। ऑलमोस्ट सेम परफॉर्मेंस है, हल्का बहुत डिफरेंस तो मारुति की गाड़ी में पता लग जाता है, लेकिन टाटा में पता नहीं इन्होंने क्या इंजीनियरिंग करी है। टिगोर में भी सेम मेरे को एक्सपीरियंस मिला है और टियागो में भी। सीएनजी और पेट्रोल में बिल्कुल भी डिफरेंस नहीं लग रहा चलाने में, कोई अंतर पता नहीं लग रहा है।